नमस्कार, ये सवाल आया है, देख लीजिए, एक एकड़ बराबर कितना वर्ग फुट होता है और एक वर्ग मीटर बराबर कितना वर्ग फुट, एक वर्ग गज बराबर वर्ग फुट, सौ वर्ग मीटर बराबर कितना वर्ग फुट होता है, इसको देख लीजिए, फटाफट में देख लीजिए। एक वर्ग मीटर बराबर कितना वर्ग फुट होता है इसको देख लीजिए। इस तरह का एक वर्ग मीटर का प्लॉट है, स्थान है, देख लीजिए, एक मीटर लंबाई और एक मीटर चौड़ाई है। यदि इसको आप वर्ग फीट में कन्वर्ट करना चाहेंगे तो इसको ध्यान दीजिए, एक मीटर एक मीटर बराबर तीन दशमलव दो आठ फुट होता है। एक मीटर बराबर, एक मीटर बराबर तीन दशमलव दो आठ फुट होता है। यहाँ तीन दशमलव दो आठ फुट होगा और यहाँ भी तीन दशमलव दो आठ फुट होगा। इस प्रकार से आसानी से जान सकते हैं। अब हमको एक वर्ग मीटर बराबर कितना वर्ग फुट जानने के लिए ये देखिए, लंबाई गुणी चौड़ाई कर दीजिए या तीन दशमलव दो आठ का वर्ग कर दीजिए। इस तरह से तीन दशमलव दो आठ गुणा तीन दशमलव दो आठ बराबर होता है, ये कैलकुलेट कर लीजिए, ये दस दशमलव सात पाँच आठ वर्ग फुट वर्ग फुट होगा। इसी को ये दशमलव के बाद यहाँ पर एट है और भी डिजिट है तो इसको आप लिख सकते हैं दस दशमलव सात छः वर्ग फुट। इस प्रकार से बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। अब हमें जानना है एक वर्ग गज बराबर, एक वर्ग गज को जानते हैं, एक वर्ग गज, एक गज लंबाई, एक गज, एक गज लंबाई, एक गज लिख लीजिए इसको, एक गज लंबाई और एक गज चौड़ाई। तो एक गज, एक गज बराबर होता है तीन फुट। यहाँ पर तीन फुट होगा, यहाँ भी तीन फुट होगा। अब तीन गुणा तीन कर दीजिए, बराबर नौ वर्ग फुट होगा। एक वर्ग मीटर, सॉरी, एक वर्ग गज बराबर नौ वर्ग फुट होगा। अब हम लोग जानेंगे सौ वर्ग मीटर बराबर कितना वर्ग फुट होता है। तो लिख लीजिए सौ वर्ग मीटर, वर्ग मीटर बराबर सौ गुणे दस दशमलव सात छः कर दीजिए। यहाँ पर देख रहे हैं एक वर्ग मीटर मीटर बराबर दस दशमलव सात छः वर्ग फुट होता है, दस दशमलव सात छः वर्ग फुट इसी से गुणा कर दिए हैं, कर दीजिए तो बराबर होगा ये एक हजार छिहत्तर वर्ग फुट, एक हजार छिहत्तर वर्ग फुट होगा। इसका लंबाई चौड़ाई देख लीजिए, ये दस मीटर लंबाई है और दस मीटर चौड़ाई। क्या इस तरह का दस मीटर लंबाई चौड़ाई का प्लॉट है तो इसको फीट में कन्वर्ट करेंगे तो एक हज़ार छिहत्तर वर्ग फुट होगा। अब हम जानते हैं एक एकड़ का सवाल आया है, देख लीजिए एक एकड़, एक एकड़ बराबर दस वर्ग जरीब होता है, दस वर्ग जरीब। ये देख लीजिए इसका प्लॉट, ये दस दस जरीब है, दस जरीब लंबाई और एक जरीब चौड़ाई। एक जरीब बराबर छियासठ फुट गंठरी चैन से और दस जरीब बराबर छः सौ साठ फुट होगा। जिसका लंबाई चौड़ाई का गुणा कर दीजिए, 660 गुणे छियासठ बराबर होगा तिरालीस हजार पाँच सौ साठ वर्ग फुट। एक एकड़ बराबर तिरालीस हजार पाँच सौ साठ वर्ग फुट होता है। इस तरह से बहुत ही आसानी से निकाल सकते हैं। अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो शेयर कीजिए। धन्यवाद।